हेलो फ्रेंड्स आज की वीडियो में हुम जानने वाले हैं चैसे पैचाने कि आपके दाटों में सडन हो रही है यदी आपको आपके दाट या दाडू में निले या पिर काले रंग के धब्बे दिखाई दें तो हो सकता है आपके दाडू में सडन लग रही हो और यदि आपके दातों में खाना फस्ता हो तो ये एक important sign है कि दातों में सडन लग रही है जैसे कि मैं आपको बता चुका हूँ कि शुरुवाती stages में दातों में दर्द नहीं होता है इसलिए patients जादा सतर्क नहीं होता है लेकिन यदि शुरुवाती stages में ही filling करा ली जाए तो ये आपके लिए जादा फायदे मन्द है क्योंकि शुरुवाती stage में दात का जादा नुकसान नहीं होता है यदि आपके दातों में खाना फस्ता है और थंडा या गरम पानी पीने से या फिर मीठा खाने से तेज दर्द होता है लेकिन वो कुछ दिर में अपने आप ही बंद हो जाता है तो समझ लेजिए कि आप सडन के दूसरी stage में है अभी भी ये मुम्किन है कि सिर्फ दात में फिलिंग करा लिने से ही ये एकदम ठीक हो जाए लेकिन यदि ऐसे सिति में आपने सिर्फ टैबलेट खाकर या इससे टाल कर सडन को अगली stage में जाने दी दिया तो आप पहुँच जाएंगे stage निमर 3 में तीसरी stage में patients को बहुत जोड़दार दर्द होता है और ये लगातार बना रहता है patients इस stage में भी दवाईयां लेकर के इस थिति को भी टाल देते हैं लेकिन ये आगे जाकर के काफी हानिकारक साबित होता है अगर आपकी दाण में छेद हैं और उसमें खाना फस रहा है और यदि आप उस side से नहीं चबा रहे हैं तो आप stage 3 में हैं दोस्तो अब के बर feeling से काम नहीं चलता अब ऐसे दाथ या दाण को बचाने के लिए आपको root canal treatment कराना ज़रूरी है दोस्तो पेशेंट सालों साल खराब दाण वाली side से नहीं चबाते हैं और dentist के पास जाने से बचते हैं लेकिन इससे वो दाण लगातर खराब होती रहती है और उसके सिति दिन बदिन बिगड़ती जाती है जब दाण की जड़ में infection पहुच जाता है तो सिति काफी painful बन जाती है चेहरे पर सुजन आ जाती है और मसुड़े में पस पढ़ जाता है कई बार तो ऐसे सिति में हमको दाण भी निकालना पड़ता है और हो सकता है पस निकालने के लिए हमें मसुड़े में चीरा लगाना पड़े तो दोस्तो इसलिए यदि हम दाणों की सड़न को शुरुवात में ही पहचान करके उसका इलाज करवा ले तो ना सिर्फ ही आपके दाण के लिए अच्छा है बलकि इसमें दर्द भी बिल्कुल नहीं होता है और खर्ज भी जादा नहीं आता है जितना लेट आप करते जाएंगे दर्द भी उतना ही बढ़ता जाएगा और क्रिट्मेंट का कॉस भी अगर आपको अपने दातों में गड़ा दिखाई दे रहा है या फिर आपका खाना फस रहा है या फिर आपको थंडे, गरम या मीटे से संसिटीवीटी हो रही है तो आज ही आपके देंटिस को दिखाईए तो दोस्तों उमीद करता हूँ आज की information आपको पसंद आई होगी अगले वीडियो में हम जानेंगे कि दातों में filling कैसे होती है और root कैनल क्या होता है दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज उसे subscribe करिए और bell icon प्रेस करिए जिससे आपको हमारे नई वीडियो की information time to time मिलती रहे आप आपके queries और आपके suggestions comment section में डाल सकते हैं तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना ख्याल रखें